नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। मिड डे मील योजना से जुड़ी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां 34 करोड़ रुपए का घोटालेबाज मिड डे मील का अब सरकार ने इसे गिरफ्तार कर लिया है। 34 खातों में अवैध तरीके से पैसे हस्तांतरित करने का आरोप इस पर है। तो जिसमें मिड डे मील योजना में रसोइयों को पैसा दिया जाता है, इसमें से इसने 100 करोड़ से भी अधिक का यहाँ पर घोटाला करा है। तो इसमें सरकार ने बहुत बड़ा आदेश जारी करते हुए इसे, इसका नाम है संजय तिवारी, तो इसको सरकार ने गिरफ्तार कर लिया है। 100 करोड़ मिड डे मील घोटाला, ईडी और पुलिस की दबिश के बाद संजय तिवारी ने किया सरेंडर। तो लगातार मिड डे मील के खाते से 100 करोड़ रुपए के फर्जी हस्तांतरण से जुड़ी मिनी लॉन्ड्रिंग मामले के आरोपी भानु कंस्ट्रक्शन का संचालक संजय कुमार तिवारी, जो पुलिस और ईडी की पकड़ से फरार चल रहा था, ईडी कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। तो बहुत बड़ी खबर आज की बता दें, जिसमें 34 खातों में अवैध तरीके से स्थानांतरित जो पैसे हैं उसको करने के किए थे, जिसमें बता दें मिड डे मील के करीब 100 करोड़ एसबीआई धुरवा ब्रांच में भानु कंस्ट्रक्शन के 34 खातों में अवैध तरीके से स्थानांतरित कर दिए गए थे। इसको लेकर पहले धुरवा थाना में प्राथमिकी दर्ज करानी थी और बाद में मामले की जांच सीबीआई ने अपने हाथ में ली और दो हज़ार वर्ष 2021 में ईडी के कांड संख्या 2021 कर केस टेकअप कर दिया है। तो संजय तिवारी के साथ राजू वर्मा और सुरेश कुमार भी इस केस में अभियुक्त हैं। तो इसको लेकर मिड डे मील योजना से जुड़ी बड़ी खबर है कि रांची की पुलिस को यह कामयाबी मिल चुकी है, जहां लगातार मिड डे मील की रसोइयां अपने मानदेय से जूझ रही हैं, उनका उतना मानदेय सरकार की तरफ से नहीं दिया जा रहा है। इसको लेकर जो 100 करोड़ का घोटाला हुआ है तो उसका अब सरेंडर हो चुका है। तो जल्द ही आपका जो मानदेय है वह भी सरकार अब देगी। और 34 खातों में जो अवैध तरीके से पैसा हस्तांतरित किया है, स्थानांतरित किया है, उस पर भी सरकार यहाँ पर अपनी मोहर लगाने जा रही है कि कैसे यह पैसा किस-किस खातों में अवैध तरीके से हस्तांतरित कर लिया है। तो मिड डे मील योजना से जुड़ी इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ बने रहें। चैनल पर पहली बार जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने अन्य दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें। तो thank you dear friends, bye bye and take care.